दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने SST के लिए एक बेस्ट स्ट्रैटेजी प्रिपेयर किया है जिसे तुम्हारे साथ शेयर करने वाला हूँ। किस तरीके से तुम सारे चैप्टर को कवर करोगे, कैसे रिवीजन करोगे, एनसीईआरटी कैसे करना है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कब लगाने हैं, सैम्पल पेपर्स कब लगाने हैं, कंप्लीट डिटेल में बात करेंगे। और दोस्तों साथ ही साथ वीडियो के एंड में वो कुछ गलतियाँ जो ज़्यादातर स्टूडेंट्स करके आते हैं और भैया उसके बाद जो उनके नंबर है पाँच दस नंबर सिर्फ उन गलतियों के कारण कट जाते हैं। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि वीडियो को एंड तक देखो ताकि तुम SST में एटलीस्ट अपना बेस्ट फोड़ सको और 95 प्लस ईजिली ला सको। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं तुम्हारे साथ एक अमेजिंग चैनल के बारे में डिस्कस करना चाहूँगा, Ishan Parashar. दोस्तों ये चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट है अगर तुम क्लास टेंथ बोर्ड एग्जाम देने वाले हो तो। दोस्तों इस चैनल पे लगातार क्लास टेंथ के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियोज़ आ रही हैं, तो अगर तुम क्लास टेंथ में हो, अगर तुम बोर्ड एग्जाम देने वाले हो इस साल, तो मैं कहूँगा गलती से भी इस चैनल को मिस मत करो, एक बार विजिट ज़रूर करो क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियोज़ है, काफ़ी सारे लोगों को ईशान हेल्प कर रहे हैं और अगर तुम भी उनमें से एक बनना चाहते हो तो इस चैनल को ज़रूर से विजिट करो। चैनल का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन और साथ ही साथ कमेंट बॉक्स दोनों ही जगह डाल दिया है, तो तुम जाके देख सकते हो।
तो आप क्या फॉलो कर लोगे? मैं आपको कह रहा हूँ कि आप पाँच घंटे मैथ पढ़ लो, पढ़ लोगे क्या? मैं आपको कह रहा हूँ आप तीन घंटे साइंस पढ़ लो, पढ़ लोगे क्या? आप दूसरे के चक्कर पे क्यों, जब आपको खुद से तैयारी करनी है, दूसरों के टाइम टेबल क्यों फॉलो करने, दूसरी चीजें क्यों फॉलो करनी है? मैं कह रहा हूँ अपने हिसाब से टाइम टेबल बनाओ, पूरी छूट दे दी आपको, आप करो तैयारी बोर्ड की।
दोस्तों तो बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करते हैं कि यार देखो हमारे SST के किताब में 14 चैप्टर्स है टोटल। और दोस्त ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या गलती करेंगे कि आज वो फर्स्ट चैप्टर उठा रहे हैं, अगले दिन सेकंड चैप्टर, अगले दिन थर्ड चैप्टर, और भैया इस सीरीज़ में वो 14 चैप्टर तक ख़त्म करते हैं। यहाँ तक तो ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम क्या होता है दोस्त कि जिस दिन वो चौदहवां चैप्टर ख़त्म करते हैं उन्हें रियलाइज़ होता है कि यार पहला पास तो मैं भूल चुका हूँ। और ये हर एक स्टूडेंट के साथ होता है, चाहे वो कितना भी टॉपर हो, तुम कितना भी बोलो कि यार वो बंदा बहुत पढ़ने में तेज़ है, सबके साथ होता है, क्योंकि यार ये पढ़ने का तरीका ही बहुत गलत है। तो दोस्त सही तरीका क्या है? तो यार मैं कहता हूँ कि पहला सात चैप्टर तुम एक हफ्ते में करो, यानी कि सेवन डेज लो, सेवन चैप्टर्स करो आराम से, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन आठवां दिन हमें आठवां चैप्टर नहीं करना है, आठवां दिन हमें एक बार रुक के हर एक चैप्टर को देख लेना है, एटलीस्ट आधा आधा घंटा हर एक चैप्टर को देना है, साढ़े तीन घंटे लगेंगे और हर एक चैप्टर हम प्रॉपर देख लेंगे और हमारे दिमाग में आ जाएगा कि क्या कुछ हमने पिछले एक हफ्ते में पढ़ा था। Then after वापस से नौवां दिन स्टार्ट करेंगे और अगले सात दिन फिर से अगला सात चैप्टर पढ़ेंगे और फिर से अगेन वन डे दे के हम उन सारे चैप्टर्स को देख लेंगे। तो बहुत ही सिंपल स्ट्रैटेजी है, सिक्सटीन डेज में तुम्हें पूरे एस एस टीज़ को पढ़ना है। पहले सेवन दिन में सात चैप्टर, then after एक दिन रिवीजन के लिए, then after again seven chapter, then after again one day वो रिवीजन के लिए। नाउ दोस्तों नेक्स्ट थ्री डेज तुम्हें क्या करना है, नेक्स्ट थ्री डेज तुम्हें जितने भी क्वेश्चंस मिल रहे हैं, चाहे वो एन सी ई आर टी हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हो, यूट्यूब से देख लो कि भैया इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ऑफ SST, जहाँ कहीं से भी साइड बुक्स लगा लो, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है ना, जितने क्वेश्चन तुम कर सकते हो अगले तीन दिन हर एक चैप्टर से सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चंस करो। कहीं से भी तुम क्वेश्चन निकाल सकते हो। मैं मोस्टली रिकमेंड करूँगा कि एन सी ई आर टी के सारे क्वेश्चंस कर लो और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सारे क्वेश्चन लगा लो एक बार। तो तीन दिन अगला तुम क्वेश्चंस कर रहे होगे और प्रॉपरली करना है तुम्हें क्वेश्चंस, पर अच्छे से करना है। ये सोच के कि अगर ये क्वेश्चन मेरे Board exams में आ रहा है तो मैं इस क्वेश्चन का क्या आंसर लिख रहा हूँ, प्रॉपरली इस तरीके से तुम्हें प्रिपेयर करना है। क्योंकि यार देखा जाए तो क्वेश्चंस कहीं ना कहीं वहीं से उठ के आते हैं, ऐसा नहीं है कि कोई नया क्वेश्चन बन जाता है, वही क्वेश्चंस रिपीट हो रहे होते हैं बार बार। तो दोस्त नाइनटीन डेज हो गए हैं, सिक्सटीन डेज में तुमने सब कुछ पढ़ा, अगले थ्री डेज तुमने क्वेश्चंस करे, लास्ट डे बीसवां दिन तुम्हें क्या करना है, एक सैम्पल पेपर लगाना है। और ये सैम्पल पेपर बिल्कुल इस तरीके से लगाना है कि तुम अपना बोर्ड का एसएसटी का पेपर दे रहे हो, बिल्कुल सीरियस होके थ्री आवर्स लगा के जो क्वेश्चन नहीं आ रहा है, ऐसा नहीं है कि उसे हम साइड से उठा के देख रहे हैं, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल सीरियस होके एग्जाम की तरह देना है। और फिर देखना है कि कौन सा चैप्टर मेरा थोड़ा सा रह गया है तो उसे मैं एक बार और पढ़ लूँ, कौन से चैप्टर में थोड़ा प्रॉब्लम हो गया है, क्या कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, वहाँ से फिर उसको सॉर्ट आउट करो। तो ये एक सिंपल ट्वेंटी डेज स्ट्रैटेजी रही जो मेरे हिसाब से अगर तुम इसे फॉलो करते हो तो तुम अपना बेस्ट आराम से एसएसटी में दे के आओगे, आराम से 95 प्लस क्या 100 भी फोर रहोगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाउ दोस्तों बात करते हैं कि मैंने बीस दिन क्यों दिया। कई सारे स्टूडेंट सोचेंगे यार भैया हम एक दिन में दो दो चैप्टर पढ़ सकते हैं, मुझे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मुझे पता है यार, सिर्फ तुम नहीं, काफ़ी सारे स्टूडेंट कर सकते हैं एक दिन में दो चैप्टर तीन चैप्टर। फिर मैंने एक दिन में एक ही चैप्टर क्यों दिया? क्योंकि दोस्त तुम्हारा सिर्फ और सिर्फ एसएसटी तो है नहीं, और भी सब्जेक्ट्स है, लाइक मैथ्स है, साइंस है, हिंदी है, जिसका हिंदी नहीं है उसका संस्कृत है, या अदर रीजनल सब्जेक्ट्स हैं, इंग्लिश है, काफ़ी सारे और सब्जेक्ट्स हैं। और बहुत ही इंपॉर्टेंट ये भी एक रूल है कि सारे सब्जेक्ट को पैरेलल लेके चलो। ये नहीं करना कि लगातार बीस दिन सिर्फ और सिर्फ एसएसटी पढ़ रहे हैं, बाकी सब्जेक्ट अगले दिन भी, अगले बीस दिन में देख रहे होंगे, बाकी सब्जेक्ट अगले बीस दिन, बिल्कुल भी नहीं। ये बहुत ही बेकार स्ट्रेटेजी है। तो इस बीस दिन में तुम्हें एसएसटी तो लेके चलना ही है, साथ ही साथ दूसरा सब्जेक्ट भी, लाइक अगर लाइक एक दिन में अगर तुम दो चैप्टर पढ़ रहे हो तो मेक श्योर एक चैप्टर एसएसटी का है तो दूसरा चैप्टर साइंस का हो, अगले दिन तुम मैथ्स भी कवर करो, अगले दिन तुम हिंदी भी करो, सब कुछ पैरेलली लेके चलना है। ऐसा नहीं है कि किसी सब्जेक्ट को पीछे छोड़ रहे हो। इसलिए मैंने कंप्लीट एक बीस दिन की स्ट्रैटेजी बताई है। इसी बीस दिन की स्ट्रैटेजी के साथ साथ तुम्हारी साइंस की स्ट्रैटेजी भी चल रही होगी, हिंदी की स्ट्रैटेजी भी चल रही होगी, इंग्लिश की भी चल रही होगी, मैथ्स की भी चल रही होगी, जो कि आने वाले वीडियोज़ में मैं तुम्हारे साथ शेयर भी करने वाला हूँ। तो ये दोस्तों फर्स्ट मिस्टेक था जो तुम्हें अवॉइड करना है। सेकंड मिस्टेक जो तुम्हें अवॉइड करना है वो है एसएसटी का पेपर लिखते वक्त आंसर्स पॉइंट वाइज लिखना है। आंसर अगर तुम कहानी के रूप में लिखोगे दोस्त बहुत सारे नंबर कट जाने वाले हैं। तो आंसर जहाँ भी हो सके वहाँ पे पॉइंट वाइज तुम्हें आंसर देना है। एंड दोस्तों लास्ट चीज़ जो मैं कहूँगा कि अभी प्री बोर्ड का टाइम आ गया है, कुछ स्टूडेंट्स ने प्री बोर्ड दे रखा होगा, कुछ का होने वाला है। तो सिंपल सा फैक्ट कहूँगा, तुम जितने यूट्यूबर से पूछो, तुम जितने टीचर से पूछो, pre board is not equals to board, ये वाला फॉर्मूला तुम्हें सबको ही बताएगा।
क्योंकि यार प्री बोर्ड में ये नहीं कर देना कि सारा सिलेबस मुझे प्री बोर्ड से पहले ख़त्म करना, नहीं, तुम जिस पेज से चल रहे हो उसी पेज से चलते रहो। हमेशा इस चीज़ को ध्यान रखो कि यार तुम्हारे प्री बोर्ड में अगर 80 आ रहे हैं तो तुम बोर्ड में आराम से 97, 98 भी ला सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। और हमेशा तुम्हारा फोकस बोर्ड पे होना चाहिए, ना कि कोई प्री बोर्ड पे, प्रोजेक्ट पे, टेस्ट पे, प्रैक्टिकल पे, ये सब चीज़ें फालतू हैं। और अगर तुम्हारे प्री बोर्ड में ख़राब आए हैं तो उससे बिल्कुल भी डिमोटिवेशन नहीं लेना है। फुल फोकस अपना बोर्ड्स पे रखना है और बिल्कुल बोर्ड्स को फोड़ के आना है। चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।